हाँ बच्छे क्योश्ण नुमर जो 18 है आपका वो 17 से मिलता जुलता ही क्योश्ण है वैसा ही है बस तोड़ी वेल्यू हल गिए 559 के डिवाइड करना है 58764 में ठीक है देखो इस तरीके से करेंगे अपने इसको सबसे पहला सैम मेथड दोह जंक ठीक है तो जंक अपना इसके ठीक है और मुख्यंग हो जाएगा जो पीछे बचया पांच बचया था पांच उसमें 11 बचा था ठीक है e kी बाठ अए एक ही बात है kolom बनेगे तीन तीन कॉलम के अंदर अपन को क्या-क्या लिखना है कि जो सेकंड कॉलम और थर्ड जो कॉलम है उसको अपन को यह देन लिखना है कि थर्ड कॉलम है हमेशा एक डिजिट आएगा ओनली फॉर और जो पीछे बच गया फाइफ, एट, सेवन, सिक्स मुआ जाएगा अपने सेकिन कॉलम और जो यह हमारा कोलम होगा बाग फाल का होगा यह अपने सेश्वल का हो जाएगा क्यों कि में अब फाल का मंदी क्योंट का हुआए यह अपने शेश का यानएtóकि की तीक है अब समज़ाबा स्टेप्स की बाद आती है तो फर्स्ट टेप डिवाइजर डिवाइजर अपने कितना जिस से डिवाइड कर रहे हैं 59 ठीक है इंदी मुलते हैं इसको भाजक कोमा दो जंग दो जंग कितना अपने दो जंग हो गया 9 ठीक है और थर्ड जो बात है वो है मुख्यां मुख्यां कितना पाच यह फास्ट टेप होगी सेकंड स्टेप बनेगी बच्छे अपनी वह बनेगी थार्ड कॉलम के लिए तो इन थार्ड पार्ट ठीक है इन थार्ड फार्ट ओनली वन डिजिट ठीक है और डिविडेंट इस केट इस में वह है चार हिंदिय वन बच्छे लिए तीसरे खंड में भाज्य का भाज्य का बाजे की केवल एक संख्या और वो कितनी है यह हिंदियाल बच्छे लिख देंगे जो थर्ड स्टेप बनेगी बच्छे अपनी वो बनेगी डिवाइड की स्टेप शुरू हो जाएगी अब जो यह पांच है पांच का पांच में डिवाइड करेंगे आप वेरी इंपोर्टन बिसिंपल है लेकिन दियान से करना समझो इदर पांच का पांच में गया एक बार ठीक है जिरो रिमेंडर बचे गया तो आपने क्या लिखा कि क्योशंट यानि कि जो बाग फल था आपका वो आया एक और फिर आपने सेकंड लाइन में लिख दिया रिमेंडर यानि यानि कि शेंश बलाए जिरो ठीक है तो फिर चोती जो कॉलम step बनेगी वो हमारे बनेगी रिमेंडर के लप से रिमेंडर जिरो को लेके गए आट के पास यानि कि जो वो हमारे लिख क्या बना new dividend हमेंशन दियान देना जो भी रिमेंडर आएगा वो हमारे लिख नया भाज़क बनेगा नया भाज़क बनेगा 08 लेकिन नया भाज़क हम direct use नहीं करेंगे उसको open करेंगे modify ठीक है तो modify dividend modify गा मतलब संशोदित भाज़क तो संशोदित हमारे लिख क्या बन जाएगा वो formula से हम वापस नया भाज़े minus भाग फल into द्वज़क हिंदी वाले बिच इंग्लिश वाले new dividend minus quotient minus द्वज़क new dividend 08 minus quotient just पीछे वाला ये 1 आया into into द्वज़क द्वज़क क्या लिए अपने 9 ठीक है एक बात बताओ यह 8 है यह 9 है क्या यह valid है मैंने का था कि जब भी value minus में आ जाए एक कदम पीछे जाना है ठीक है तो देखो यहाँ जो minus 1 बच रहा था मतलब value minus में बच रही है चलो पीछे कहां कि 5 का 5 में डिवाइड बिलकुर जा रहा था लेकिन value minus में आ गई अब 5 का 5 में ने देंगी अब यह आप सोच रहेंगे एक अदम पीछे तो एक अदम तो वैसे वन टाइम ही गयाता तो यहाँ पर क्या करें अपन एसी सिच्वेशन में अपनको next नमर को भी उसमें शामिल करना है अजस करना मतलब अब किस में डिवाइड करना है 58 में डिवाइड करना है बच्चे बिकोज यहाँ value minus में अब समझवा जाएगा पीछे क्या बच्चे बच्चे तीन बच्च गया वह पांच का 11 बार चला गया पीछे तीन बच्च गया तो बागफल 11 और 6 पल आपके आगे 3 ठीक है फिर new dividend आपके सामने जो क्या बना वो बना 3 तीन गया 7 के पास में तो वो बन गे 37 विगोज 58 तक तो आए गये थे तो य 37 यानि कि 37 में से आपने माइनस किया 37 माइनस 11 इंटु 9 99 फिर माइनस मा रहा है इसलिए मेरी एक टेकनिक को समझो आप हमेशा ये तो बहुत ही common sense concept है आपका सब में काम करेगा यहां पर कभी भी 9 से ज़्यादा बागफल नहीं आना चाहिए यह दिमाग लगा लगा लो यहां पर लेना है आपको 9 हमेशा 9 ताकि एक्जाम में टाइम बच जाए मतलब हमेशा बागफल वन डिजिट मारना चाहिए एक बारी में यह द्यान देलो उससे उपर आ रहा तो आप वैसे भी मत दो दो इमद जान बूश की मत दो बलें 11 बार जा रहो आप तो 9 बार दो ठीक है तो डाइक नो ही बार देना है तो आएगा 45 ठीक है ना क्योंकि देखो मैं अगर 10 बार देखे देखता तो भी वैली माई निस माई की बलें आप देख लाना इसलिए टाइम वेस्ट नहीं करना मेरी टेक्निक को समझो आप हमेशा यहां पर आपको वन डिजिट लेन यहां है बास एक दस से कम देना है तो नो बार दिया तो पांच नम पेंतालीस नाइन फाइज और फॉट्टी फाइव यहां बचकी अपने तीन और तेरा बचके ठीक है तो बागफल हमारा आया बच्छे नाइन और रिमेंडर अपना गया ठीक है अब अब जो नू डिवि क्योशंट कौन साब तो यह वैलिड है यह वाला तो क्योशंट है नाइन इंटू दो जंक दो जंक भी नाइन यह बिल्कुल परफेक्ट बैठेगा यहां बच्छे वन थार्टी सेवन माइनस नाइन जा एटी वन तो साथ में से गया तो 6 और 13 में से 8 जाएगा तो 5 तो यह क्या बचिया अपने 56 तो मोडिफाइ 56 इसका मतलब यह हमारे बन जाएगी बच्छे अपने यह हमारे जो 56 बन गया तो 56 में पांच का डिवाइड करेंगे तो मैंने कहा था पांच का बले 11 बार जा रहे है लेकिन हम नहीं देंगे विगोज दस थे छोटा नमबर रखना है दस कम लास्ट नो बार देना है बस तो 59 जा 45 पीछे क्या बचिया वन और 11 बचिया यानि कि बाग फल यानि कि क्योशन तो बचिया नो और 6 फल यानि कि रिमेंडर होगे अपना 11 ठीक है चलो साथी स्टेफ यह जो रिमेंडर बचेगा हमारा वो हमें क्या देगा अच्छा मतलब 116 बनीगा छीक है एक्सस्तोबा बनी लेकिन हम डायेक्टपर लिश नहीं करते हैं इससको करते हैं मोड़ify तो यह हो जाएगा modify dividend modify का मतलब संशोदित भज संशोदित भज़ भज़ हो जाएगा new dividend formula होता है new dividend minus quotient into 20 यानिकी बागफल into 20 new dividend का मतलब नया भज़ यह bracket मर रहेगी चीज़ ठीक है, 9 divide कितना 116 minus quotient जो पीछवाल आयता है 9 into 2 जंग भी 9 तो 116 में से 81 minus हो जाएगा तो क्या बच्चा गचा है, में से आगया तो 5 और 11 में से आठ गया तो 35 हमर लिए बच्चा संशोद भज़ इसका मतलब ये जो 35 बच्चा वो हमारे लिए भाग देने लाइक है 5 का भाग दिया 5 का भाग दिया तो 5 सत्य है 35 पूरा पूरा चला गया तो यहां पर भाग फल यानि कि जो क्योशन डाया बच्चे हो गितना है 7 और 6 फल जो रिमेंडर होता है वो है 0, कुछ नहीं बचा तो 0 यानि कि भाग फल एक अंजरोर आ गया इतना 7 और रिमेंडर बचिया अपना 0 तो इस तरीके से आपका जो यह क्योशन नमर 17 था बाग फल 18 बाग फल तो गया 997 900 सत्यान में और 6 पल लिए आपर कुछ नहीं बचा 0 इस तरीके से आपका यह क्योशन नमर 17 पूरा हो